आज सुबह से ही शिवानी की तब्य ठीक नहीं और शिवानी लगातार मेकर से इस बात की डिमान कर रही है कि उन्हें दवाई के लिए बुलाया जाए लेकिन यहाँ पर हम आपको बता दे कि शिवानी ने थोड़ी देर लेटने की और सोने की भी कोशिश की लेकिन यहाँ पर उसे नीम नहीं आई और उसके बाद यहाँ देखने को मिला कि किस तरीके से शिवानी वो बातरूम एरियां में जाकर रोते हुए भी नजर आई थी क्योंकि उसे बहुत जादा तकलीफ हो रही थी पर अब यहाँ पर हम आपको बता दे कि शिवानी थोड़ी देर के लिए सना मकबूल की गोदी पर सर रख कर सो गई जिसके बाद यहाँ पर लवकेश भी आया लवकेश यह बात कहता नजर आया कि उसकी तब्यद बिलकुल ठीक नहीं उसे भी सर में दर्द हो रहा है शिवानी तब सो ही रही थी लेकिन जब लवकेश ने कम्प्लेइन की और लवकेश ने कहा कि उसे भी तब्यद ठीक नहीं लग रही तो शिवानी तुरन जो है उसकी मदद के लिए आगे आई और उसे कहती नजर आई कि वो उसका सर दबा देगी हाला कि यहाँ पर साफ साफ लवकेश ने कहा कि शिवानी तेरी खुट की तब्यद भी तो ठीक नहीं लेकिन यहाँ शिवानी ने कहा कि कोई बात नहीं मैं अपनी तब्यद का ध्यान रखनूंगी आप जो है मुझे बताईए कि आपको क्या हुआ है तो यहाँ पर अब शिवानी अपना दर्द भूलकर लवकेश के लिए उसकी मदद के लिए आ गयाई और यहीं बताता है कि शिवानी रिष्टों को कितने अच्छे से संभाल कर रखना चाहती है वो जानती है कि रिष्टे क्या होते हैं और वो जानती है कि रिष्टों में कई बार कुर्बानी भी देनी पड़ती है और कुछ ऐसा ही देखने को मिला तो आप क्या कहेंगे शिवानी की इस बात पर क्या आपको भी शिवानी की यही साथगी पसंदाती है और क्या आपको लगता है कि शिवानी की यही बात है जो उसे दूसरों से अलग बनाती है आप क्या कहेंगे कमेंट में अपनी राइल लिख कर ज़रूर बताएं